स्वागत है आपका Zee Business में। नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। यह है हमारा खास शो आओ Wealth बनाएं। तीन साल पहले ग्लोबल और भारतीय बाजारों में एक ऐतिहासिक गिरावट हुई थी और ऐसी गिरावट जो शायद हमने पहले कभी भी नहीं देखी थी। 2008 के संकट में भी इतनी तीव्रता से बाजार नहीं गिरे थे। इस गिरावट के बीच जब डर का माहौल फैला हुआ था तो सिर्फ Zee Business एक ऐसा चैनल था जिसने आपको कहा था कि ये डरने का वक्त नहीं है, यहाँ पर आपको पैसा निवेश करने का मौका है, अपॉर्चुनिटी है इस बाजार में इन्वेस्टर्स के लिए long term growth, long term portfolio बनाने के लिए। और 24 मार्च के बॉटम से अब तक अगर आप देखेंगे तो बाजार में एक तरफा दमदार रैली रही है। थोड़ा उतार चढ़ाव जरूर आया है, बट जो रिटर्न्स लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को और स्पेशली उन इन्वेस्टर्स को जिन्होंने उस डर के माहौल में पैसा लगाया था, उनके लिए तो बढ़िया मौका रहा है। तो इस पूरे हफ्ते हमने बनाया है Zee Business Wealth Creation Week और आज Wealth क्रिएशन डे के मौके पर तीन साल की एनिवर्सरी जब बाजार का बॉटम बना था, हम आपके लिए एक खास शो लेकर आए हैं, आओ Wealth बनाएं। अब आगे आपको Wealth बनाने के लिए और क्या-क्या करना है इस पर करेंगे फोकस। और इस खास चर्चा में हमारे साथ हैं Zee Business के मैनेजिंग एडिटर anilsinghvi भी। आ, सर बहुत बहुत शुक्रिया। एक तो आज तो हम ये Wealth बनाओ शो लेकर आए ही हैं, बट तीन साल पहले उस समय सबको कॉन्फिडेंस देने के लिए कि गिरावट आती है बट गिरावट में ही मौका ढूंढना पड़ता है।
पहले तो कॉन्फिडेंस खुद को लेना था वहाँ पर कि इतना बोल पाएँ और कर पाएँ, लेकिन दीप वाकई में वो बड़ा टफ टाइम होता है।
जी।
कहने के लिए पीछे मुड़कर देखते तो लगता है कि हाँ ऐसा कर लेना चाहिए, वैसा कर लेना चाहिए, लेकिन उस वक्त जब करने का वक्त होता है बहुत मुश्किल है, क्योंकि उस समय का माहौल इतना ख़राब होता है कि आप एक सही और सटीक डिसीजन ले ही नहीं पाते हैं।
हम्म, बहुत मुश्किल होता है। हम्म, एब्सोल्युटली। बट उस डर में जो आपने कॉन्फिडेंस दिखाया उसका जरा रिजल्ट देखिए सर। और मैं आपसे यही पूछना चाहता था कि उस डर के माहौल में जब आपने कहा था बॉटम पर कि ये पैसा लगाने का मौका है, वहां से अब तक कैसे रिटर्न्स हुए?
ज़्यादा नहीं, आ, सिर्फ सवा दो, दो गुना आपके पैसे हुए, मतलब सवा दो, सवा गुना आपका रिटर्न बनाया और सवा दो गुना पैसे हो गए। यानी कि अगर आपने सौ रुपये लगाए तो आज आपकी जेब में सवा दो सौ रुपये।
सवा दो सौ रुपये।
जी हाँ, अगर आपने मार्च 2020 के लोज के आसपास पैसे लगाए होते, आमतौर पर हम ये कहते हैं कि अगर इक्विटी मार्केट में आप तीन साल में पैसा डबल कर रहे हैं तो आप बहुत अच्छे इन्वेस्टर हैं, अच्छे नहीं बहुत बढ़िया, बेहतरीन, शानदार है।
हम्म, हम्म, जी, बहुत अच्छे इन्वेस्टर। हम्म,
और यही मार्केट ने आपको करके दिया है कि तीन साल में आपका सवा दो गुना पैसा हुआ है, यानी कि हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा।
हम्म,
तो उस लिहाज से एकदम लोएस्ट लेवल पर अगर आप घुसे हैं तो आपके लिए बहुत बढ़िया कमाई हुई, इसमें कोई डर
और उस समय मौका भी आपने बढ़िया पकड़ा था, ये लोएस्ट लेवल पर घुसने वाला।
जी।
मुझे याद है सर, अ, तीन साल पहले हमारी बात भी हो रही थी और सुबह सुबह ही हमारी बात हुई थी जब आपने कहा था कि ये इन्वेस्टर्स के लिए मार्केट है और इन्वेस्टमेंट का मौका भी यहाँ पर आ रहा है। इसी पर मैं आपसे एक बार बात भी करना चाहता हूँ। एक बार जरा देखते हैं कि उस समय अनिल जी ने क्या कहा था इस मौके पर।
फिर कहूँगा जो इन्वेस्टर हैं, आपकी एसआईपी है क्योंकि महीने की शुरुआत है, मेरी एसआईपी के पैसे आज गए हैं, मैंने आज इन्वेस्ट किया है, जो डिसिप्लिन के साथ आपको इन्वेस्टमेंट करना है वो करना है। अगर आप इन्वेस्टर हैं तो आपके लिए अगले छह महीने लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी है। अब से लेकर अगले तीन छह महीने मुझे स्टेगर्ड वे में दबाकर पैसा लगाना है। एज एन इन्वेस्टर 7200 7500 की रेंज मिले, उसमें आपको 35 परसेंट पैसा डाल देना चाहिए। आपका 75 परसेंट पैसा आज तक चले जाना चाहिए। उस दिन मैंने स्ट्रांगली बोला था, लीजिए अभी लीजिए, अब नहीं लेंगे तो कब लेंगे।
जी। पैसा लगाना ही नहीं है, दबाकर पैसा लगाना है, ये बात बड़ी थी।
दीप सीरियसली मैं पीछे खुद अभी देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ तो मुझे आश्चर्य हो रहा है कि इतना कॉन्फिडेंस से कैसे बोल दिया।
हम्म।
बट ईश्वर की कृपा है कि उस समय ये बातें निकली और दिल खोल कर निकली। और सबसे बड़ी बात है जब आप अनबायस्ड होकर ओपिनियन देते हैं तो फिर जो सही लगता है वही बोल पाते हैं।
हम्म। वही बोल बात।
न सिर्फ निफ्टी बल्कि अगर आप देखें बैंक निफ्टी ने भी लगभग उतना ही रिटर्न दिया जितना निफ्टी ने, लेकिन मिड कैप और स्मॉल कैप शेयरों में अगर आपने पैसा लगाया होता तो 170 परसेंट का रिटर्न यानी कि पौने तीन गुना, और स्मॉल कैप इंडेक्स में तो तीन गुना आपका पैसा हो जाता है, यानी कि तीन साल में पैसा तीन गुना।
हम्म। जी सर, ज़बरदस्त।
अब इससे ज़्यादा आप क्या मांग सकते हैं? तो आई थिंक मार्केट ने बहुत अच्छा रिटर्न दिया है, उम्मीद से कहीं ज़्यादा।
उम्मीद से कहीं ज़्यादा ना, सवा दो गुना <laughs> रिटर्न बढ़िया रहता है सर। दो तीन चीज़ें और आपने उस समय कही थी। एक तो उन लोगों को कहा था कि अगर आपके पास पैसा है तो लगाइए और उनको तो ये शानदार रिटर्न्स मिले। एसआईपी इन्वेस्टर्स के लिए भी आपने कहा था कि अगर आपको पैसे की जरूरत नहीं है तो अपना जो एसआईपी है वो कंटिन्यू करिए, नया एसआईपी शुरू करना है तो वो भी कर सकते हैं। वहां पर क्या हुआ?
बिल्कुल एसआईपी अगर आपने उस वक्त कंटिन्यू रखी या उसी वक्त शुरू की, यानी कि आप समझिए कि हर महीने आप समझिए दस हज़ार रुपये डाल रहे हैं, तीन साल के आपके लिए गए टोटल मिला के तीन लाख साठ हज़ार रुपये।
हम्म जी जी।
तो एब्सोल्यूट रिटर्न अगर आपने निफ्टी में एसआईपी की तो बीस परसेंट का रिटर्न आया है।
हम्म ओके, बढ़िया।
ठीक है, अब आप सोचेंगे कि आ, ऐसे तो निफ्टी 125 परसेंट बढ़ा है, बात तो सही है, लेकिन आप अगर उतने समझदार और नसीबदार हैं कि आप एकदम बॉटम पर ही लगाएंगे, वैसा तो होता नहीं।
हम्म हम्म जी।
एवरेज इन्वेस्टर एसआईपी करता है तो तीन साल में आपके 20 परसेंट के रिटर्न निफ्टी में है, बैंक निफ्टी में 25 परसेंट रिटर्न है, स्मॉल कैप और मिड कैप ने 30-30 परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न दिए, यानी कि आपके फिर भी रिटर्न टैक्स को हटाकर, टैक्स एफिशिएंसी को देखकर देखें तो फिक्स इनकम के मुकाबले में तो ज़्यादा ही आए ना, करेक्ट, क्योंकि आप उस हिसाब से एसआईपी वाले इन्वेस्टर्स को भी रिटर्न अच्छे ही मिले, बुरे नहीं है।
हम्म बढ़िया रिटर्न। हम्म ज़्यादा ही आए हैं बिल्कुल। हम्म हम्म अच्छे मिले।
आप हाँ, एसआईपी के रिटर्न्स आप कभी भी निफ्टी के टॉप और बॉटम से कंपेयर करिए मत, आपको एवरेज से बेहतर रिटर्न मिलने चाहिए जो मिले हैं।
हम्म करेक्ट सर, बेहतर मिले, कंसिस्टेंटली पैसा बढ़ता रहता है आपका।
बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है, चलिए एक और चीज जो उस समय कही थी और सबसे इंटरेस्टिंग यही चीज थी, शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी, ये कॉन्सेप्ट आप हमारे लिए लेकर आए थे। इस कॉन्सेप्ट पर कैसा रिटर्न रहा मैं जानना चाहता हूं, बट ये जो कॉन्सेप्ट आपने इंट्रोड्यूस करा था एक बार इसकी भी झलक देखते हैं।
शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी, छोटे समय के लिए बड़ी एसआईपी। अगर समझिए आज 8700 8800 के आसपास बंद हो रहा है, वहां पर आ रहा है, आपका 20% चला जाना चाहिए।
ठीक है।
अगर आपको 8300 400 के आसपास आजकल परसों कभी मिले, और अगर ये आज 8300 आ जाए तो 40% डालिए, ठीक है।
हम्म। ठीक है, ठीक है,
और 7500 600 के आसपास दिया तो वहां 20% और जाएगा आपका।
ओके।
ये शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी है, लेवल के हिसाब से, प्राइस के हिसाब से। तीन चीजें गौर से सुन लीजिए, एकदम ध्यान से।
हम्म।
अगले 6 हफ्तों के लिए करनी है शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी, और अगले 6 साल के बाद Anil ji thank you very much बोलेंगे।
ओके, ओके।
<laughs> 6 साल के बाद भरपूर पैसा कमाएंगे। अब आप जब पैसा लगाएंगे तो आपका जो प्यार होगा ना वो मेरे लिए कई गुना होगा।
मैं तो तीन साल के बाद ही बोल रहा हूँ Anil ji, thank you very much. ये नया, एक तो नया कॉन्सेप्ट सिखाया और क्या शानदार रिटर्न्स आए सर इस कॉन्सेप्ट।
बिल्कुल दीप, निफ्टी और इंडेक्स में अगर आपने 6 हफ्तों में पैसा, देखिए जहाँ एसआईपी में 19-20% के रिटर्न आए, यहाँ 90% के आए, क्योंकि आप है ना जब मौका बड़ा होता है ना तब बड़ा काम करना चाहिए।
जी, जबरदस्त। हम्म हम्म हम्म
तो और बैंक निफ्टी में और निफ्टी में 90% के रिटर्न, निफ्टी मिड कैप में 135% के रिटर्न और स्मॉल कैप में 150% के रिटर्न।
जबरदस्त।
सो इस तरह के रिटर्न आए, यानी कि आपने आ, बड़े रिटर्न बना लिए अगर आपने उस समय गिरते हुए बाजार में छः महीने छः इंस्टॉलमेंट में पैसा लगाया होता तो
तो दो से ढाई गुना तक के आपके रिटर्न्स शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी में, तो ये जबरदस्त रहा।
आराम से ढाई ढाई गुना, दो से ढाई गुना हो गया। तो ये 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 मौका कभी भी मिलना छोड़ना नहीं चाहिए। तो थोड़ा पैसा तो आपका एसआईपी में जा रहा जाने से, थोड़ा पैसा बचा के रखें,
तो जब Wealth बनती है तो ये मौके हाथ से नहीं जाने चाहिए।
ये मौके। करेक्ट करेक्ट
ठीक है सर। अच्छा, अब तीन साल आगे आ जाते हैं।
जी,
फिलहाल जो मूड माहौल बना हुआ है, इन्फ्लेशन है, बढ़ते इंटरेस्ट रेट्स हैं, बैंक फेलियर्स हो रहे हैं, ग्लोबली थोड़ी स्थिति है, रिसेशन की बात चल रही है, इस समय मूड माहौल फिर क्या है?
अच्छा है। डर है ना, इतनी सारी चीजें आपने बताई, तेजी के तो कोई खास कारण नहीं दिख रहे ना।
अच्छा, डर है। हम्म, नहीं, डर के ही कारण है।
एक सिर्फ यही कह सकते हैं कि इंडिया की इकोनॉमी अच्छी है, इसके अलावा आपको तेजी के कोई कारण नहीं दिखते।
यस, नहीं दिख रहे।
वो तो पर, वो तो सबसे पहले जरूरी है।
हम्म
अगर हमारी इकोनॉमी और हमारी कंपनियां अच्छी नहीं करेगी तब तो कैसा भी माहौल हो ना, ग्लोबली सब कुछ अच्छा भी हो और हमारी इकोनॉमी खराब कर रही है तो आपके बाजार तो बढ़ेंगे नहीं, लॉन्ग टर्म में तो नहीं बढ़ेंगे।
जी, हम्म यस, करेक्ट, हम्म नहीं बढ़ेंगे,
सो अगर ग्लोबली सारा माहौल खराब है और हमारे यहाँ माहौल अच्छा है, हमारी कंपनियां बढ़िया हैं, इकोनॉमी बढ़िया है, तो फिर तो आपके लिए पैसा लगाने का मौका है।
इम्पैक्ट तो वही है।
डर के वक्त ही तो पैसा लगाना चाहिए।
राइट,
और आगे यहाँ से बाजार में सुधार की संभावनाएं ज़्यादा है, घटने बिगड़ने की कम।
हम्म अच्छा,
अगर घटेंगे बिगड़ेंगे तो सिर्फ एक ही वजह से, ग्लोबल वजह से, आप अपनी वजह से नहीं डूबेंगे।
हम्म राइट,
करेक्ट। ग्लोबल वजह से डूबना है वो तो जब जैसा मौका मिलेगा आपको फिर वैसा ही मौका पकड़ लेना। देखिए बड़े फॉल तो आपको ग्लोबल मार्केट से ही आते हैं, लोकल से कभी नहीं आया।
आते हैं, यस सर,
बड़े फॉल 2008 लेहमन ब्रदर्स, 2020।
हम्म
2020 आपका कोविड पूरी दुनिया के। सो अगर कोई बड़ा फॉल आया, मार्च 2020 जैसा मोमेंट आया, उसके लिए तो हम पहले से ज़्यादा समझदार हैं, लेकिन वो नहीं आता है तो अगले तीन से छः महीने पैसा लगाने का अच्छा मौका है।
करेक्ट। तो आप कह रहे हैं फिर से अच्छा मौका बन रहा है।
हाँ, अच्छा मौका। शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी नहीं, अच्छा मौका, दोनों में फ़र्क है।
हाँ, मौका, समझ गया
वो लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी होती है, कभी कभार आती है दो पाँच साल दस सात सात साल में, लेकिन अगले तीन से छः महीने धीरे धीरे पैसा लगाने का मौका ये बाजार आपको दे रहा है, इसमें कोई डरने की बात नहीं है।
जी, समझ गया सर। एक सवाल बनता है सर, क्योंकि रेट्स बढ़ रहे हैं, हमारे आरबीआई ने पिछले एक डेढ़ साल में बढ़ाए, ग्लोबली बढ़ा रहे हैं, तो बढ़ते रेट साइकिल में क्या पैसा लगाना चाहिए, क्योंकि वो डर रहता है ग्रोथ का, और दूसरा अगर लगाना है तो इक्विटी में लगाएं या डेट में लगाएं, क्योंकि वहां पर तो फायदा होगा।
ये बहुत अच्छा सवाल है दीप, और आमतौर पर एक धारणा जो है कि जब ब्याज दरें बढ़ रही बढ़ चुकी हैं, पीक पर है, तो आपको फिक्स इनकम में पैसा लगाते हैं, एफडी में लगाते हैं, डेट फंड में लगाते हैं, तो बड़ा अच्छा आकर्षक लगता है, मोटा पैसा बनेगा।
हम्म हम्म करेक्ट सर.
बात सही है।
Hmm hmm
हाईएस्ट इंटरेस्ट रेट पे आप लगा रहे हैं, एक चार परसेंट एफ डी में आता था, एक आठ परसेंट आ रहा है, है ना, तो ज़्यादा है।
yes yes.
लेकिन इस आम धारणा के विपरीत मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहता हूँ और एक आपको वो बताना चाहता हूँ एक ग्राफिक्स के जरिए।
हम्म
एक ब्याज दरें बढ़ने और घटने का एक साइकिल होता है, वो साइकिल मैं आपके सामने रखूंगा।
जी।
साइकिल कैसे होता है? ब्याज दरें बढ़ रही है, बढ़ रही है, जो अभी अभी वाला मामला है, बढ़ रही है, लास्ट हाइक, लास्ट हाइक मतलब चाहे फेड की हो चाहे हमारी हो, समझो हमारी लास्ट हाइक की बात करते हैं, आरबीआई हो सकता है एक आध बार और बढ़ाए, एक आध बार बढ़ाने के बाद क्या करेगा?
हम्म हम्म राइट,
पोज, रुक जाएगा कि भाई अब हमें कुछ नहीं करना।
हम्म रुक जाएगा।
उसके बाद देखेगा महंगाई काबू में आ रही है, ग्लोबली माहौल ठीक हो रहा है, अब ब्याज दरें घटाना शुरू करते हैं, घटाते जाएंगे, घटाते जाएंगे, घटाते जाएंगे, और उसके बाद क्या करेंगे?
हम्म हम्म
पोज, फिर से रुकेंगे, थोड़ा टाइम वो पीरियड रहेगा जहाँ न बढ़ेगी न घटेगी, और उसके बाद जब उन्हें लगता है कि अरे अब फिर से बढ़ाने का टाइम आ गया, ये तो पूरा साइकिल है, है ना।
फिर से रुकेंगे। हम्म यस सर।
तो इस साइकिल में आपको इस साइकिल में पकड़ना है लास्ट हाइक कब हो रही है, ठीक है।
हम्म अच्छा, ठीक है।
तो जब भी लास्ट हाइक हो रही है तब आपको पैसा लगाना चाहिए।
हम्म
इसको मैं थोड़ा आगे समझाऊंगा कि इस साइकिल को कैसे प्ले करना है।
हम्म
ये साइकिल वाला ग्राफिक्स मैं आपके सामने फिर लाऊंगा, लेकिन इसको कैसे प्ले करना है वो मैं बताता हूँ। अब इस पीरियड में जब लास्ट हाइक जब होती है और लास्ट हाइक से फर्स्ट पूरा पोज होने के बाद जो लास्ट कट होता है, उस समय के पीरियड का हमने विश्लेषण किया है।
हम्म हम्म हम्म
चार आपके सामने मैं खास चीज़ें लाता हूँ।
जी।
पहली हमने शुरुआत की दो 2007 में।
हम्म
ये वाले जो आंकड़े दीप 2007 के, 2007 से 2010 के, ये दो साल ग्यारह महीने, लगभग तीन साल का, तीन साल में जब ब्याज दरों में आखिरी बढ़त हुई और जब ब्याज दरों में पहली बढ़त हुई, आखिरी बढ़त से पोज, पोज से रेट कट, रेट कट से फिर से ब्याज दरें बढ़ना, यानी कि आपने पूरी साइकिल कंप्लीट की।
हम्म हम्म समझ गया। हम्म
उस पीरियड के दौरान निफ्टी ने 28 परसेंट के रिटर्न दिए। एब्सोल्यूट रिटर्न बता रहा हूँ ये 28 परसेंट, बैंक निफ्टी अड़सठ परसेंट, स्मॉल कैप सैंतालीस परसेंट, ये कमाई है।
वाओ। वाओ।
तो जो लोग सोचते हैं कि ब्याज, और ये पीरियड कितना है, तीन साल का।
तीन साल है।
अब आप सोचो तीन साल में आप ये सोचो कि डेट में अच्छा पैसा बनेगा, इक्विटी में भी बन रहा है।
हाँ।
और कौन बना रहे हैं?
अच्छा खासा बन रहा है सर। हाँ, बैंक्स सबसे ज़्यादा।
बैंक, अड़सठ परसेंट। दूसरा एग्जाम्पल लीजिए 2011 में, 2011 से 2013, ये छोटा पीरियड था, एक साल दस महीने, ब्रॉडली दो साल मान लो।
हम्म। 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 दो साल ले लेते हैं। हम्म।
दो साल में भी उस पीरियड में निफ्टी ने 24 परसेंट रिटर्न बनाने के दिया और बैंक निफ्टी ने 25 परसेंट।
हम्म।
और अच्छा, इसको टाइम करना आसान है, ऐसा नहीं कि टाइम नहीं कर सकते, क्योंकि आपको पता है डेटा अवेलेबल है।
ज़बरदस्त। हम्म। ये तो हाँ।
लास्ट हाइक कब हुआ आपके सामने, और वापस से साइकिल घूम के फर्स्ट हाइक कब हो रहा है ये भी आपके सामने।
हम्म।
तो आपको डेटा भी आपके सामने, ऐसा नहीं कि इसके लिए कोई रॉकेट साइंस चाहिए, किसी एक हर हर किसी के पास नहीं, हर किसी के पास ये डेटा मिल जाएगा।
तो बेसिकली आप कह रहे हैं कि जब ऐसा दिखे कि रेट हाइक्स अब और नहीं होंगे तब पैसा लगाना शुरू कर दें।
हाँ एग्जैक्टली, शुरू नहीं करते, लगा ही दें, लगा ही दें, लगा ही दें।
हाँ, लगा ही दें, लगा ही दें, लगा ही दें।
तीसरा एग्जाम्पल देता हूँ, जून जनवरी 2014 से जून 2018, ये चार साल चार महीने, ये लंबा पीरियड है।
हम्म। जी।
इस लंबे पीरियड में, चार साल वाले पीरियड में निफ्टी ने तिहत्तर परसेंट के रिटर्न दिए हैं, बैंक निफ्टी 150 परसेंट।
वाओ,
सोचिए ये है चार साल में 150 परसेंट का रिटर्न, वही तीन साल में दुगुना से ज़्यादा है ना, हो गया।
शानदार। हम्म। हो गया, हो गया।
और आखिर एक और एग्जाम्पल देता हूँ जो हाल ही का है, 2018।
हम्म। हम्म। हम्म।
2018 में आपकी लास्ट हाइक हुई थी, उसके बाद बढ़ी ब्याज दरें ये वो सब मार्च में 2020 में जब ये कोविड आया उसके बाद फिर कट हुए।
Yes sir. बड़ी। हम्म। तो घटी।
तीन साल दस महीने, ब्रॉडली चार साल मान लें, चार साल में निफ्टी के रिटर्न पचपन परसेंट है।
हम्म।
बैंक निफ्टी ने जरूर पैंतीस परसेंट थोड़े कम दिए क्योंकि उस समय मॉरिटोरियम डेट ये सारे इशू था, लेकिन निफ्टी मिड कैप और स्मॉल कैप ने देखिए रिटर्न पैंसठ परसेंट और पैंतालीस परसेंट के दिए, यानी कि जितने लंबे पीरियड तक ये पूरा साइकिल रहेगा उसमें उतनी आपकी कमाई ज़्यादा बनेगी।
सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट था। हम्म।
और ये चारों का आप एग्जाम्पल देखें एवरेज निकाल के, तो जब भी ब्याज दरें बढ़ने, लास्ट हाइक से लेकर फर्स्ट हाइक तक का पीरियड है, उसमें ऑन एन एवरेज निफ्टी पैंतालीस परसेंट के रिटर्न देता है, बैंक निफ्टी सत्तर परसेंट के रिटर्न देता है। ये कमाल है। तो अब इस पूरे एक बार मैं पूरी ये जो साइकिल है इसके बेसिस पे आपको चीज़ें समझ, समझनी चाहिए कब पैसा लगाना है।
हम्म।
जब ब्याज दरों में आखिरी बढ़त हो, फॉर एग्जांपल अगली पॉलिसी में आपको लगता है कि आरबीआई गवर्नर की तरफ से आखिरी बढ़त हो रही है, इसके बाद बढ़त नहीं है, वो टाइम में पैसा लगाने का।
यस सर, समझ गया।
जैसे बढ़त रुक गई उसके बाद पोज वाला टाइम आएगा, आराम, तब भी आपको पैसा लगाना है, और अगर लगा लिया तो होल्ड करना है, ठीक है।
हम्म। आएगा। हम्म। हम्म। ठीक है।
उसके बाद क्या होगा, ब्याज दरें घटना शुरू हो जाएंगी।
हम्म।
जब ब्याज दरें घटना शुरू होंगी तब भी आपको होल्ड करना है, बेचना नहीं है, तब भी आप होल्ड करिए, ठीक है।
हम्म।
उसके बाद जब वापस से ब्याज दरें बढ़ना शुरू हो, thank you exit, पहला हाइक होते ही उसके आसपास थैंक यू.
हम्म। Thank you, हो गया। हम्म।
सो आखिरी हाइक से लेकर जो अभी होने की तैयारी में, ये रिसर्च लाने के पीछे आपकी वजह ये है कि ताकि आप अभी जैसे अपने आप को तैयार कर लें,
हम्म। एग्जैक्टली, क्योंकि हम पहुंच रहे हैं उस समय में।
हम वहाँ पहुँच रहे हैं।
हम्म।
अल्टीमेटली फेड भी कहीं कहीं जाके रुकेगा, हमारे गवर्नर साहब भी कहीं कहीं जाके रुकेंगे, और वो टाइम नज़दीक आ रहा है।
रुकेगा, रुकेंगे। हम्म।
उस समय आपको पैसा लगाना है, व्यू रखना है तीन साल का मिनिमम, मिनिमम तीन साल का।
समझ गया। हाँ, मिनिमम तीन साल।
पहले पैसा बन जाए, अच्छा उस समय भी हमने क्या कहा, छः हफ्ते लगाइए, छः साल रुकिए, छः महीने में बन गए, बढ़िया बात है, जल्दी बन जाए तो अच्छा है ना।
हम्म। बन गए, बहुत बढ़िया बने। हम्म।
तो ये साइकिल आप समझ लीजिए, और ब्याज दरों में जो आखिरी बढ़ते हैं वहाँ खरीदिए, पोज वाले पीरियड में आराम से पोर्टफोलियो बनाइए, अगले दो तीन महीने चार महीने समझे ना ब्याज दरें बढ़ेंगी ना घटेंगी, पोज रहेगा, वहाँ पर आप आराम से पोर्टफोलियो बनाइए, और जैसे कट होना शुरू हो लाइफ एंजॉय करने का वक्त आ रहा है आपकी।
हम्म। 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 समझ गया, ठीक है सर। कहाँ ज़्यादा बनता है पैसा इस समय में अगर आप लगा रहे हैं, क्योंकि अब अगर मौका बन रहा है तो लोग सोचेंगे भी, बैंक्स तो चलिए दिख रहा है मौका, और भी कोई जगह है?
बैंक तो सबसे बेस्ट है, और उसका रीज़न ये कि रेट साइकिल से सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट बैंक पर और बैंकिंग शेयरों पर पड़ता है।
हम्म।
तो कई बार लोगों को लगता है कि हायर इंटरेस्ट रेट पे बैंक अट्रैक्टिव नहीं है, लेकिन ऊंची ब्याज दरों में बैंक बड़ा पैसा बनाते हैं।
हम्म। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है।
हाँ, क्योंकि होता क्या है, डिपॉजिट पर तो देते हैं ब्याज लेट बढ़ाने का काम, लोन पर तुरंत बढ़ा देते हैं, मार्जिन बढ़ जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप देखो ना इस वक्त बैंक्स के नेट इंटरेस्ट मार्जिन जो है हाईएस्ट लेवल पर चल रहे हैं, चार परसेंट साढ़े चार परसेंट अच्छे चल रहे, पैसा बना रहे हैं।
हम्म। यस। हम्म। हम्म।
दूसरे नंबर पर आते हैं मिड कैप शेयर, ठीक है, और मिड कैप शेयर के बाद निफ्टी और ऑटो सेक्टर दोनों लगभग बराबर चलते हैं।
हम्म।
रेट सेंसिटिव है,
तो वही मैं पूछा था, जो इंटरेस्ट रेट्स वाले हैं वो ज़्यादा पैसा देते हैं इवन दो रेट्स बढ़ रहे हैं।
वो ज़्यादा पैसा, हाँ ज़्यादा पैसा आपका इंटरेस्ट रेट्स वाले stocks में बनेगा, जिसमें बैंक्स, ऑटो, रियल एस्टेट, ये तीनों आ गए, इनमें पैसा लगाना है।
ये ऑटो जबरदस्त। हम्म। हम्म। मौका यहाँ पर है, क्योंकि यूजुअली सोच होती है कि बढ़ते रेट्स में शायद इन्हें फायदा ना हो, इन्हें ज़्यादा।
हाँ, यहाँ पैसा लगाना है, हाँ नहीं, इन इनमें पैसा लगा, इन्हें पैसा लगाना है।
ठीक है सर।
हम्म।
अच्छा, आओ Wealth बनाए हैं शो का नाम, तो इतनी आसानी से तो आपको <laughs> जाने नहीं देंगे। आप अब बताइए कि आपको यहाँ से अगर लॉन्ग टर्म Wealth बनानी है, पहले मैं stocks पर जानना चाहूँगा, कहाँ पर मौके दिखते हैं?
हाँ देखिए, पांच स्टॉक हमने आ, पूरे हफ्ते भर में दिए हैं।
जी।
एल एन टी यहाँ पर ख़रीदारी करनी है, टाटा मोटर्स, D L F, United Spirits और H D F C bank.
हम्म। जी। हम्म।
पांच बढ़िया बेस्ट क्वालिटी stocks है। इन पांच stocks का एक पोर्टफोलियो बना लीजिए।
ठीक है।
चाहे तो आप और सारे stocks का भी बना सकते हैं, बड़ा भी कर सकते हैं।
हम्म।
हमने स्पेशल पच्चीस वाले स्टॉक भी दिए, उनमें से कई सारे अब आकर्षक लेवल पर आ गए।
हम्म।
तो आप एक बढ़िया उस पच्चीस शेयरों में से या इन पाँच शेयरों का बेस्ट क्वालिटी वाले stocks अगर आपको चाहिए, निफ्टी से भी बढ़िया रिटर्न चाहिए, तो ये पांच स्टॉक का पोर्टफोलियो निफ्टी से बेहतर रिटर्न दे देगा, निफ्टी से बेहतर रिटर्न देने के।
ये देख, निफ्टी से बेहतर रिटर्न देगा।
अदरवाइज तो निफ्टी है ही है ना, बैंक निफ्टी है ही है, उससे बेटर रिटर्न चाहिए तो ये पोर्टफोलियो बनाइए।
करेक्ट। और मुझे ये अच्छा लगा कि आपने हर सेक्टर का एक अच्छा स्टॉक पढ़ लिया। कैपिटल गुड्स इंफ्रा हो गया आपका, ऑटो हो गया, रियल एस्टेट, बैंक और कंजम्पशन, सब आ गए।
हाँ ये, हाँ बैंक, ऑटो, रियल, हाँ रियल एस्टेट, हाँ तीनों आ गए। अच्छा हाँ बिल्कुल ठीक <laughs> ठीक बात है। हाँ
हम्म, तो पूरे बाजार का आपने पकड़ लिया और एक, एक बड़ा स्टॉक यहाँ से।
बढ़िया बास्केट बन,
अच्छा, डेट की बात हो गई, stocks की बात हो गई, गोल्ड?
गोल्ड। गोल्ड में दीप पैसा बन सकता है लेकिन Wealth इतना नहीं, क्योंकि देखिए Wealth बड़ी नहीं बनेगी।
जी।
आ, वैसे आप देखें तो 1979 से 2022 ये पूरे समय में जो Sensex ने 608 गुना दिया। 1979 में Sensex 100 के लेवल पे था, आज 60,000 पे है, तो 600 गुना हो गया। तो लेकिन 1979 में जो गोल्ड था उसका दाम अभी जो छप्पन गुना ही आया। तो आप सोचो Sensex से लगभग 10 गुना से ज़्यादा रिटर्न दिया। पिछले 20 सालों में जरूर ऐसा हुआ है कि Sensex और गोल्ड का रिटर्न लगभग बराबर आ रहा है। तो अब ये टाइम आ गया कि Sensex के आउट परफॉर्मेंस गोल्ड के मुकाबले में आने की तैयारी है। हाँ, अब वापस वो टाइम आएगा जब Sensex बेहतर करेगा, गोल्ड कम करेगा, ठीक है ना।
अच्छा, अब फिर से हाँ।
आ, सालाना 20% रिटर्न आपका Sensex में आया, 11% गोल्ड में आया, तो उससे आप समझ सकते हैं कि सालाना आपको भले आधा दिख रहा है, लेकिन अगर पीरियड देखिए आप 79 से 2022 का 43 साल का, देखो कहाँ छप्पन गुना और कहाँ 608 गुना, ये फर्क है लॉन्ग टर्म में।
बट है तो हम इंडियन मेंटालिटी के सर, थोड़ा रखें गोल्ड में या फिर थोड़ा रख सकते हैं, दस से पंद्रह परसेंट रखें, बट ज़्यादा एलोकेशन वहाँ पे नहीं।
बिल्कुल थोड़ा रख सकते हैं, 10 से 15% बस बस। हाँ, रियल एस्टेट में अगर आप कमर्शियल रियल एस्टेट में थोड़ा सा पैसा लगाना चाहते हैं, 10 से 15% वहां लगा सकते हैं और 10 से 15% गोल्ड में, इससे ज़्यादा नहीं, इससे ज़्यादा Wealth बनेगी नहीं आपकी।
ठीक है, ठीक है सर। अच्छा, हर कोई तो डायरेक्ट stocks नहीं खरीदता है, तो म्यूचुअल फंड्स की भी थोड़ी रिकमेंडेशन है।
करेक्ट,
पहले stocks की या इक्विटी म्यूचुअल फंड्स की रिकमेंडेशन।
बिल्कुल। इक्विटी म्यूचुअल फंड मैं आपको चार म्यूचुअल फंड दे रहा हूँ।
जी
इक्विटी म्यूचुअल फंड में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता आप कौन सा खरीदते हैं, एक एवरेज म्यूचुअल फंड कोई भी ले लीजिए, आपके पैसे बन जाएंगे। लेकिन मैं आपको चार म्यूचुअल फंड बता रहा हूँ। एक ICICI Pru large and mid cap, इसमें लार्ज लार्ज कैप और मिड कैप शेयरों का संगम है, वो आप एक खरीद सकते हैं।
ठीक है,
HDFC flexi cap और फ्रैंकलिन इंडिया फ्लेक्सी कैप, ये फ्लेक्सी कैप म्यूचुअल फंड्स हैं, जिन्हें आप मल्टी कैप की तरह भी देख सकते हैं। और फ्लेक्सी कैप यानी कि वो किसी भी तरह का मार्केट कैप में कम ज़्यादा वाले ले सकते हैं। मूड माहौल अच्छा है तो स्मॉल कैप ज़्यादा ले लिए, मूड माहौल ख़राब है तो लार्ज कैप पे ज़्यादा लिए, तो वो फ्लेक्सिबिलिटी फंड मैनेजर को है, वो हो गया।
राइट
और एक स्मॉल कैप फंड होना चाहिए, डीएसपी स्मॉल कैप फंड, तो ये चारों का आपका मिक्स हो गया।
जी,
मिड कैप का मैंने अलग से इसलिए नहीं दिया क्योंकि फ्लेक्सी कैप आ गया।
वो फ्लेक्सी कैप में आ गया,
हाँ, तो ये चार फंड आप चाहें तो खरीद सकते हैं। मिनिमम पाँच साल का व्यू रखें और आप आप निवेश कर सकते हैं यहाँ पर।
तभी अच्छे रिटर्न्स बनेंगे। ठीक है सर, आज वैसे अच्छा दिन है पूछने का, डेट म्यूचुअल फंड में भी पैसा लगाना है?
इकतीस मार्च के पहले पैसा लगा रहे हैं तब तो अभी भी आपको टैक्सेशन बेनिफिट्स मिल जाएंगे।
मिल जाएंगे।
और अगर लगाना चाहते हैं, वैसे तो Wealth डेट में इतनी बढ़िया नहीं बनती, लेकिन इस अगर जिसको फिक्स इनकम और डेट में लगाना ही है उनके लिए सही समय है।
अच्छा।
भाई अगर आप डेट और इक्विटी कंपेयर करेंगे तो मैं कहूंगा कि गिरती हुई ब्याज दरों में तो इक्विटी बढ़िया देगी पैसा, लेकिन जिसको करना ही नहीं इक्विटी और जिनको सिर्फ Wealth बनानी है डेट से, फिक्स इनकम से, उनके लिए चार फंड मैं दे रहा हूँ।
जी, Okay,
HDFC corporate bond fund, ABSL यानी कि Aditya Birla Sun Life corporate bond fund, ये कॉर्पोरेट बॉन्ड फंड दोनों बढ़िया क्वालिटी के फंड है, अच्छे फंड है, यहाँ पैसा लगा लीजिए। तीसरा है ICICI Prudential credit risk fund, नाम में रिस्क है और क्रेडिट रिस्क इसके लिए डरे ना, <laughs> ये ये फंड के नाम है। आ, ये भी एक अच्छा फंड है जहां पर आप पैसा लगा सकते हैं। और एक जो बढ़िया फंड एक और है जो आपको कंसिडर करना चाहिए वो है Franklin India dynamic accrual fund, ये आ, अपनी मैच्योरिटी और फंड्स की कंपोजिशन डेट मार्केट के मूड माहौल के हिसाब से कम ज़्यादा कर लेता है।
काफ़ी एक्टिव वो उसमें।
सो ये चार फंड है, अगर डेट में आपको पैसा लगाना है तो आप लगा सकते हैं।
ठीक है सर, और दोनों का अगर मिक्सचर करना हो तो?
हाइब्रिड फंड्स में भी आप पैसा लगा सकते हैं। हाइब्रिड फंड का मतलब ये होता है कि थोड़ा इक्विटी थोड़ा डेट, और मैं ये कहूँगा कि आजकल के माहौल के हिसाब से यहाँ पर डेट मार्केट में भी अगर आप इन्वेस्ट करते हैं अच्छे पैसे बन रहे हैं, इक्विटी के लेवल भी ठीक है, हाइब्रिड फंड या बैलेंस एडवांटेज फंड में पैसा लगाने का बहुत अच्छा समय है, और ताकि वहाँ पर फंड मैनेजर को फ्लेक्सिबिलिटी भी है कि थोड़ा कम ज़्यादा करना है, इक्विटी में बढ़ाना है, डेट में घटाना है, तो वो कर भी सकता है। सो आई थिंक एक ICICI Pru multi asset fund है, ये एक अच्छा फंड हो सकता है। दूसरा है HDFC balance advantage fund. ये दो बैलेंस एडवांटेज फंड जो है ये आपको कंसिडर करनी चाहिए। और मैं ये कहूँगा कि इस वक्त आपके पोर्टफोलियो में एक बैलेंस एडवांटेज फंड कोई न कोई होना ही चाहिए, होना ही चाहिए।
होना चाहिए।
एक बैलेंस एडवांटेज फंड रखिए, डेट में एक मल्टी एसेट फंड रखिए और इक्विटी में फ्लेक्सिबल फंड जरूर रखिए, ताकि आ, किस वक्त आपको लार्ज कैप से स्मॉल कैप में जाना है, स्मॉल कैप से मिड कैप में जाना है, ये फंड मैनेजर को दिमाग लगाने दीजिए और वो आपके लिए बढ़िया करेगा।
अच्छा। हम्म। राइट,
तो इसलिए डायरेक्ट इक्विटी में आपको पैसा लगाना है तो भी हमने स्टॉक पाँच आज दिए हैं, स्पेशल पच्चीस वाले जो पुरानी हमारी पिक्स है उनमें से आप चूज़ कर सकते हैं कि किन में अच्छा करेक्शन हो गया, कौन बढ़िया लेवल पर आ गया।
रेडी है जी,
फॉर एग्जांपल डिवीज आपका तीन हज़ार के नीचे तो आप सोच सकते हैं, जहाँ करेक्शन पंद्रह परसेंट, दस परसेंट या बीस परसेंट का हो गया वहाँ एवरेज कर सकते हैं।
वहाँ लीजिए,
और बाकी फंड्स मैंने आपके सामने रख दिए ताकि अगर आपको डायरेक्ट इक्विटी में नहीं पैसा लगाना है तो ये कुछ फंड है, और बाकी आप अपने एडवाइजर से पूछ कर भी फंड चूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं।
कोई दिक्कत नहीं,
ऑन एन एवरेज फंड सारे ठीक है, किसी में थोड़ा कम किसी में थोड़ा ज़्यादा, बस रिटर्न वैसा ही आना है।
बट बने रहिए तभी Wealth बनेगी।
पैसा तो इसलिए ना, देखो बाहर पोस्टर देखने से तो उतना ही मज़ा आएगा, टिकट खरीदेंगे, अंदर जाएंगे, एयर कंडीशन थिएटर में बैठेंगे और मूवी देखेंगे और अंत तक देखेंगे, द एंड क्लाइमैक्स तक, तो उसका मजा आएगा।
यस, हाँ, ये ये बात है।
इंटरवल में आ जाएंगे तो इंटरवल जितना मजा आएगा, खाली नाम आ रहे हैं, स्क्रीनिंग हो रही है, वहाँ आ जाएंगे तो उतना ही मजा आएगा। सो आपको डिसाइड करना है कि टिकट खरीदना है नहीं खरीदना है तो फिर आपको ये डिसाइड करना है कि मुझे इंटरवल के पहले ही बाहर आ जाना है।
हम्म हम्म
हो सकता है इंटरवल तक आपको पिक्चर थोड़ी बोरिंग लगे, लगे यार मज़ा नहीं आ रहा, लेकिन क्लाइमैक्स सो अच्छा, हम ये आपको गारंटी दे सकते हैं कि क्लाइमैक्स अच्छा होगा, तो चिंता ना करें, लंबे बने रहें, टिके रहें, पूरी देखें हंड्रेड परसेंट।
जी, और डर में मौका ढूंढे।
और जहां मौका मिलेगा हम आपको बताने की पूरी कोशिश करेंगे और डरने नहीं देंगे, मौके बताने की पूरी कोशिश करेंगे।
एब्सोल्युटली, हम्म, बिल्कुल सर। तो आशा तो यही करेंगे कि तीन साल पहले जो हुआ वो वैसा हो नहीं बाजार में, बेहतर है।
ना आए तो बेहतर है, हाँ, क्योंकि एक्चुअली उसमें पैसे कम लोग बना पाते हैं, नुकसान ज़्यादा लोगों का होता है, लेकिन ना आए तो बेहतर, आएगा तो मुकाबला करना है
नुकसान ज़्यादा होता है, बिल्कुल डट के। <laughs> तो आशा यही रहेगी कि अगर ऐसा हुआ तो आप हमारे साथ बने रहें उसी तरह जो उस समय ज़बरदस्त गाइडेंस दी थी वैसे ही।
हंड्रेड परसेंट।
बहुत बहुत शुक्रिया अनिल जी। आओ Wealth बनाएं हमारे जो खास शो है इसमें अपनी राय और अपना पूरा एक्सपर्टीज और आगे के स्ट्रैटेजी बताने के लिए आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आ, हमारे साथ इस जर्नी में आप बने रहें, हमारी आशा यही है। और Wealth क्रिएशन के और फॉर्मूला और फंडे आपको Zee Business पर ही मिलेंगे। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।